नमस्कार दोस्तों आप लोग देख रहा है इंडियन डेलवे अगर अभी तक आप लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कर दें और डेटेश्ट परेट पाने के लिए बेल आपको पर पड़ क्लिक करें नमस्कार आज का मारा वीडियो अपडेट है 13 माई तक सोलर ट्रेन को रद किया गया है इस वीडियो अपडेट में हम बताएंगे वो सारी सोलर ट्रेन का परिचालन जो बाधित हुआ है और कैंसिल कर दिया गया है ट्रेन का परिचालन को तो ये वीडियो पूरा देखें तो पचली वीडियो शुरू करते हैं सोनपूर मंदल के हाजपूर सापूर पतोरी बढ़ोनी रेलखन के बच्छवारा विदापती दाम एवं रिस्टेशन पर प्री एनाई का वर्क किया जा रहा है इस वज़ा से 7 से 13 माई तक सोलर ट्रेन को निरस्ट कर दिया गया है कुछ ट् पता तक यात्रों को यात्रा करने में बड़शानी का सामना करना परता है यह ट्रेन को 7 माई से लेके 13 माई तक कैंसिल कराया गया है जिसमें कुल सोलर ट्रेन का नाम सामिल है तो चलिए एक एक करके जानते हैं आखिर कौन सी यह सोलर ट्रेन है पहली ट्रेन बढ़ोनी पूत्र मजबपरपूर पसंजर तीसरी ट्रेन जो कैंसिल रहेगी वो है 13215 और 13216 समस्तिपूर मजबपरपूर समस्तिपूर पसंजर पाचमी ट्रेन बढ़ोनी समस्तिपूर पसंजर आएगी और छाटी ट्रेन की बात करें तो बढ़ोनी मुकामा बढ़ोनी पसंजर 13273 और 63,274 तो यह सब थी पसंजर ट्रेन जो 7 से 13 माई तक रद रहेगी और इसके अलावा 75,240 समस्तिपूर बढ़ोनी पसंजर 8 से 13 माई तक रद रहेगी 4,023 बढ़ोनी दिल्ली एक्सप्रेस 7 माई, 10 माई और 14 माई को रद रहेगी अब बात करते हैं दिल्ली बढ़ोनी एक्सप्रेस के बाड़े में जो 6 माई, 9 माई और 13 माई को रद रहेगी साथ ही 9,027 उधना बढ़ोनी एक्सप्रेस 7 माई को रद किया गया अब बात करते हैं बढ़ोनी लोकमान तिलक के बाड़े में जो 10 माई को रद रहेगी इसके साथ साथ लोकमान तिलक बढ़ोनी एक्सप्रेस जो 9 माई को रद किया गया है ट्रेन संख्यां 1130 बढ़ोनी से खुलने वाली नई दिल्य एक्सप्रेस 4403 9 माई को रद रहेगी साथ ही 4403 बढ़ोनी नई दिल्य एक्सप्रेस 8 माई को भी रद रहेगी 11 माई को 4404 नई दिली बड़ोनी एक्सप्रेस साथ वो 10 माई को रद रहेगी साथ ही 9028 बड़ोनी उधना एक्सप्रेस 9 माई को रद रहेगी अगरताला हभीब गンज एक्सपरेस 8 माई को रद रहेगी साथ ही 1665 हभीब गentalा एक्सपरेस 8 माई को निरष्ट रहेगी तो ये था आज का मारा लेटेस वीडियो अपडेट जिसमें साथ से 13 माई तक सोलर ट्रेन को रद कलाए गया जिसमें कई train express के साथ साथ passenger train भी सामिल है इसी तरह के और भी latest video update पाने के लिए चैनल को अवस्च सब्स्राइब करें और notification पाने के लिए बैल अकून पर क्लिक करें तो यह था आज का मड़ा latest video update और भी latest video पाने के लिए चैनल को सब्स्राइब अवस्च करें और बैल अकून पर क्लिक करें अगर आप लोग कुछ सुझावत दिर्मा चाहते हैं इंडियन डिर्वे को तो comment box में अवस्च लिखें और कोई अन्य topic जो आप लोग देखना चाहते हैं वो भी comment box में आप लोग लिख सकते हैं